Hello everyone, this is Tabassum Parveen और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। सो व्यूअर्स, अगर आप इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सो, आज के इस वीडियो में हम chapter number two that is linear equations in one variable की एक्सरसाइज नंबर 2.2 को सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन में क्या पूछा है, if you subtract half from a number and multiply the result by half you get one by eight, what is the number. हमें यहाँ पे ऐसा नंबर फाइंड करना है, यहाँ पे कौन सा नंबर के साथ अगर हम हाफ को सब्ट्रैक्ट करेंगे एंड then multiply करेंगे हाफ से तो हमें आंसर वन बाई एट आएगा। तो हमें ये नंबर का नहीं पता, तो हम क्या लेंगे, ये कोई भी वेरिएबल ले सकते हैं हम। तो ले लेंगे let the number be x. आप एक्स ले लो, वाई ले लो, जेड ले लो, कोई भी वेरिएबल ले लो, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक्स ले लिया। अब क्या करना है ना, क्या क्वेश्चन में दिया गया है, सो हम यहाँ पे लिखेंगे देयरफॉर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या दिया गया है, if you subtract half from a number, एक नंबर से हाफ सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो नंबर हमने क्या लिया, एक्स, उसमें क्या सब्ट्रैक्ट करना है, हाफ। तो हमने कर लिया and then multiply the result. अब इसका जो रिजल्ट आएगा उसमें क्या कर रहे हैं हम, मल्टीप्लाई कर रहे हैं half. So you get one by eight. So हमारा रिजल्ट क्या आएगा, that is equal to one by eight. अब इसे हम सॉल्व करेंगे तो हमारा नंबर जो कि x है उसका वैल्यू आएगा। तो चलिए सॉल्व करते हैं। यहाँ पर ये हो गया x minus one by two. अब यहाँ पर ये इंटू है, मल्टीप्लाई हाफ है। अभी मल्टीप्लाई हाफ जब दूसरे साइड जाएगा, राइट हैंड साइड, तो क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। सो ये हो गया डिवाइड वन बाई टू। सो यहाँ पर हो जाएगा x minus one by two और ये हो गया वन बाई एट। अभी डिवाइड को हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, वन बाई टू रेसिप्रोकल हो जाएगा, that is two by one. अब सॉल्व करेंगे, टू वन ज़ा टू फोर ज़ा। सो क्या आंसर आया, x minus one by two is equal to, यहाँ से one into one one by four. अब ये एक्स के साथ हाफ क्या है, सब्ट्रैक्ट माइनस में है, सो जब वो दूसरे साइड जाएगा तो ये माइनस हाफ इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस हाफ हो जाएगा, ठीक है। सो वन बाई फोर ये हो गया प्लस वन बाई टू। अब इसे सॉल्व कैसे करेंगे हम, एलसीएम लेकर। सो यहाँ लिख लेती हूँ मैं x is equal to, LCM लेंगे फोर और टू का एलसीएम क्या होता है, फोर। अब यहाँ पे फोर में क्या मल्टीप्लाई करेंगे, फोर, ऑब्वियसली वन मल्टीप्लाई करेंगे, सो यहाँ भी वन मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आएगा, प्लस टू में क्या मल्टीप्लाई करेंगे, फोर आएगा, टू यहाँ भी टू मल्टीप्लाई करेंगे, सो ये हो गया two. So x is equal to क्या आया, one plus two that is equal to three by four. So हमारा एक्स का वैल्यू क्या आया, थ्री बाई फोर। सो यहाँ पर हम लास्ट लाइन लिखेंगे, therefore the number, the number is क्या है, three by four. So x का वैल्यू हमें फाइंड करना था, हमने कर लिया, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The perimeter of a rectangular swimming pool The perimeter of a rectangular swimming pool is 154 metre. इसका मतलब हमारे पास जो एक रेक्टेंगुलर स्विमिंग पूल है उसका पेरीमीटर कितना दिया गया है, 154 मीटर। पेरीमीटर क्या होता है, अगर हम चारों ये जो बाउंड्री है उसको ऐड करेंगे तो हमारा ये पेरीमीटर होता है, जो कि टोटल कितना दिया गया है, 154 मीटर। अब यहाँ दिया its length is 2 metre more than twice its breadth. Length क्या है, ब्रेथ, जो भी ब्रेथ है उसका ट्वाइस और 2 मोर है, बट हमें ब्रेथ का तो पता नहीं ब्रेथ है कि एग्जैक्टली, तो हम क्या लेंगे यहाँ पर ब्रेथ को, लेट द ब्रेथ हम क्या ले लेंगे, let the breadth is equal to कोई भी वेरिएबल ले लो आप, एक्स, ठीक है। तो लेंथ क्या है इसका, लेंथ, देयरफॉर लेंथ क्या हो जाएगा हमारा इज इक्वल टू, यहाँ दिया है 2 metre more than twice its breadth. Breadth हमने क्या लिया, एक्स लिया, उसका ट्वाइस, ट्वाइस मतलब उसका डबल इंटू 2, तो कितना हो जाएगा टू एक्स, उसमें 2 मीटर मोर, मोर का मतलब क्या होता है, ऐड मतलब ज्यादा, सो इसका मतलब टू एक्स प्लस कितना मोर, 2, सो लेंथ कितना हो गया two x plus two, twice the breadth यानी टू एक्स और टू मोर यानी प्लस टू, ठीक है। ये हो गया हमारा लेंथ, ब्रेथ हमने लिया था एक्स मीटर और पेरीमीटर कितना दिया गया था हमारा, पेरीमीटर आप लिख लोगे, perimeter of a rectangular swimming pool, rectangular swimming pool is equal to 154 metre. अब हमें पता है देयरफॉर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या होता है, पेरीमीटर का फॉर्मूला पता है आपको, 2 into length plus breadth is equal to perimeter. आपको पता है ब्रेथ और ब्रेथ और यहाँ लेंथ और लेंथ को टोटल को ऐड करेंगे तो पेरीमीटर होता है, जो कि ये है हमारा। तो यहाँ पुट कर लेते हैं 2 इंटू एल, लेंथ कितना है हमारा टू एक्स प्लस टू, ये हो गया लेंथ, प्लस ब्रेथ कितना हमारा x is equal to perimeter. Perimeter कितना दिया गया है 154। अब इसे सॉल्व करेंगे हम, सो यहाँ से कितना आ जाएगा 2 इंटू, अगर ये टू एक्स और एक्स को ऐड करेंगे तो कितना होगा टोटल यहाँ पर three x plus two is equal to one fifty four. And then यहाँ पर ये 2 को हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे दोनों के साथ, सो ये कितना हो जाएगा six x plus two into two कितना हो गया यहाँ पे four is equal to one fifty four. So यहाँ से सिक्स एक्स, अब ये प्लस फोर है ना, इसको हम ट्रांसपोज करेंगे दूसरे साइड, तो प्लस फोर क्या हो जाएगा हमारा उधर आके दैट इज माइनस फोर। अब नेक्स्ट हमारा six x is equal to, इसे सॉल्व करेंगे, ये हो गया one fifty, one fifty four minus four is one fifty. And then यहाँ पे करेंगे six x is equal to one fifty आया था हमारा, सो यहाँ से एक्स इज इक्वल टू, ये इंटू में है, ये एक्स का मल्टीप्लाई सिक्स है, यहाँ के क्या हो जाएगा divide six, so six one ज़ा six two five, so that is x का वैल्यू कितना है हमारा 25। अब हमने एक्स क्या लिए थे, हमने ब्रेथ को लिया था, सो ये हो गया therefore breadth is equal to x is equal to कितना आया 25 मीटर, और लेंथ हमने कितना लिया था लेंथ हमारा था two x plus two that is equal to two into x कितना आया twenty five plus two that is equal to fifty plus two is equal to fifty two metre. So हमारा ब्रेथ ट्वेंटी फाइव मीटर आया और लेंथ आया हमारा फिफ्टी टू मीटर। ठीक है, अगर आप इसको ऐड करके चेक करोगे तो टोटल वन फिफ्टी फोर आएगा। ठीक है, चलिए चेक कर लेते हैं। Twenty five plus twenty five, two times breadth and two times length, fifty two, fifty two. So add करेंगे, ये टेन, ये फोर्टीन हो गया और ये टेन, ट्वेल्व, फोर्टीन, फिफ्टीन। सो हमारा टोटल पेरीमीटर वन फिफ्टी फोर आया। दैट इज करेक्ट आंसर। ठीक है ना, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओके, सो यहाँ दिया गया the base of an isosceles triangle is four by three centimetre. So हमारे पास एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है। अब आइसोसेलेस ट्राइंगल का मतलब क्या होता है कि कोई भी ऐसा ट्राइंगल जिसका कोई भी दो साइड इक्वल हो, तो अगर हम ये दो साइड को इक्वल लेते हैं तो ये हो गया हमारा आइसोसेलेस ट्राइंगल। ठीक है, उसका बेस कितना दिया गया है, सपोज ये बेस है हमारा, तो base is equal to four by three centimetre. हमारा बेस दिया है four by three centimetre and perimeter, अगर ये हम तीनों साइड को ऐड करेंगे तो पेरीमीटर कितना दिया है four two by fifteen centimetre. तो यहाँ पे आप लिख लो, यहाँ पर पेरीमीटर, किसका perimeter, perimeter of an isosceles triangle is equal to four two by fifteen. अब ये क्या है, मिक्स्ड में है ना, तो इसको इम्प्रॉपर में चेंज कर लेते हैं। कैसे चेंज करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, four into fifteen that is equal to sixty, और ये इसको ऐड करेंगे plus two that is sixty two by fifteen centimetre. तो ये पेरीमीटर आया। हमारे पास बेस दिया गया है, base of an isosceles triangle, of an isosceles triangle is equal to four by three centimetre. अब हमारे पास ये दो साइड का मेजरमेंट नहीं दिया है, ठीक है, पर हमें ये पता है कि ये दोनों साइड क्या है, इक्वल है। ठीक है, अगर हम इसको लेट वन साइड अगर एक्स लेंगे, अब ये साइड इससे इक्वल है तो ये क्या हो जाएगा, दूसरा साइड भी एक्स। ठीक है, सो हम यहाँ पे लिख लेते हैं let the equal sides be x. ठीक है, अब यहाँ पर देयरफॉर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अब पेरीमीटर मतलब पता है वो क्या होता है, अगर हम तीनों साइड को ऐड करते हैं वो हमारा पेरीमीटर होता है, तो तीनों साइड लिख लेते हैं। फर्स्ट साइड एक्स प्लस दूसरा साइड क्या है एक्स प्लस तीसरा साइड क्या यहाँ पर हमारा फोर बाई थ्री, तीनों को ऐड करने से that is equal to perimeter. Perimeter कितना हमारा sixty two by fifteen, add करेंगे एक्स प्लस एक्स कितना हो गया two x plus four by three is equal to sixty two by fifteen. Next हमारा ये प्लस फोर बाई थ्री है, यहाँ के माइनस फोर बाई थ्री हो जाएगा, is equal to sixty two by fifteen minus four by three. अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, Two x is equal to LCM लेंगे क्योंकि एलसीएम से सॉल्व होगा। थ्री और फिफ्टीन का एलसीएम कितना होगा, फिफ्टीन। फिफ्टीन में क्या मल्टीप्लाई करेंगे, वन, यहाँ भी वन मल्टीप्लाई करेंगे। सिक्सटी टू माइनस थ्री में क्या मल्टीप्लाई करेंगे, फिफ्टीन आएगा, फाइव, यहाँ भी फाइव, तो कितना हो जाएगा हमारा twenty. So that is equal to two x is equal to, यहाँ से कितना आएगा हमारा आंसर, फोर्टी टू बाई फिफ्टीन। अब ये क्या मल्टीप्लाई में है ना, तो ये टू यहाँ के क्या हो जाएगा, divide. So x is equal to forty two by fifteen divide two, तो हम उसको टू बाई वन लिख सकते हैं। So that is equal to forty two by fifteen. अभी डिवाइड को हम मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो टू बाई वन क्या हो जाएगा, वन बाई टू। सॉल्व करते हैं, टू वन ज़ा टू ट्वेंटी वन ज़ा, और ये हो गया थ्री का टेबल से थ्री फाइव ज़ा थ्री सेवन ज़ा। तो यहाँ से क्या आया हमारा एक्स का value, x is equal to seven by five. हमने क्या लिया था x one side seven by five, since ये भी इस इक्वल है तो ये भी कितना हो जाएगा सेवन बाई फाइव। तो यहाँ पे आप लिख लोगे देयरफॉर कितना आंसर है हमारा, length of the either of the remaining equal side is equal to seven by five centimetre. तो ये हमारा सोल्यूशन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Okay, sum of two numbers is ninety five, if one exceed the other by fifteen. अब हमारे पास दो नंबर है, उसका सम दिया है, दोनों को ऐड करके नाइन्टी फाइव आ रहा है, बट वो नंबर्स क्या है वो हमें पता नहीं। तो हम क्या लेंगे, first let the let one of the number, या फिर आप लिख दें let the first number is equal to x, ठीक है। अब ये पता है if one exceeds the other by fifteen, मतलब एक जो भी एक नंबर है दूसरा उससे फिफ्टीन ज्यादा जा रहा है, एक्सीड कर रहा है, तो क्या दूसरा नंबर क्या हो जाएगा, देयरफॉर सेकेंड नंबर हो जाएगा हमारा एक्स प्लस फिफ्टीन। क्वेश्चन में क्लियरली दिया है अगर एक नंबर जो भी है दूसरा नंबर उससे फिफ्टीन एक्सीड कर रहा है, मतलब उससे ज्यादा है, तो ये हो गया एक्स प्लस फिफ्टीन। अब नेक्स्ट हमारा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या दिया गया है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें ये दिया गया है the sum of two numbers is ninety five. So first number हमारा क्या है, एक्स प्लस सम है मतलब प्लस करेंगे, और दूसरा नंबर क्या हमारा एक्स प्लस फिफ्टीन, यानी अगर हम दोनों नंबर को ऐड करेंगे सम तो उसका आंसर कितना आएगा, that is equal to ninety five, ठीक है। अभी हम सॉल्व कर लेते हैं यहाँ से, एक्स प्लस एक्स कितना हो गया आपका two x plus fifteen is equal to ninety five. अब ये प्लस फिफ्टीन को हम ट्रांसपोज करेंगे दूसरी तरफ तो ये कितना हो जाएगा two x is equal to ninety five plus fifteen आगे क्या होगा माइनस फिफ्टीन। सो यहाँ से कितना हो जाएगा two x is equal to हमारा आंसर आया एटी। सो अब ये इंटू टू आके यहाँ पे क्या हो जाएगा डिवाइड बाई टू, सो ये हो गया x is equal to forty. So हमारा एक्स फोर्टी आया। हमें फाइंड करना है, फाइंड द नंबर्स, दोनों नंबर्स को फाइंड करना है, तो हम क्या करेंगे वैल्यू को पुट करेंगे। सो हमारा जो फर्स्ट नंबर हमने क्या लिया था, फर्स्ट नंबर हमारा एक्स था जो कि हमारा आंसर आया that is equal to forty. और सेकेंड नंबर हमारा क्या था, सेकेंड नंबर उससे फिफ्टीन एक्सीड कर रहा था that is x plus fifteen.
सो एक्स का वैल्यू पुट करेंगे फोर्टी प्लस फिफ्टीन, तो फोर्टी प्लस फिफ्टीन कितना हो जाएगा? फिफ्टी फाइव। सो हमारा दूसरा नंबर कितना हो गया? फिफ्टी फाइव। आप दोनों को ऐड करोगे आपका आंसर देखो नाइन्टी फाइव आएगा। आप चेक भी कर सकते हो अपना आंसर, ठीक है। सो इसी के साथ क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हुआ और हम वीडियो को यहीं एंड करते हैं। रिमेनिंग क्वेश्चंस हम अपने नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। टिल देन अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, take care, bye.